सुप्रभात मेरे प्यारे बच्चों, आज हम कनक हिंदी व्याकरण एवं रचना इस बुक से अध्याय चार, संज्ञा नाम वाले शब्द इस अध्याय से लिंग यह टॉपिक के प्रश्न उत्तर पढ़ेंगे। इसके पहले हमने लिंग यह टॉपिक पढ़े थे, अभी आज हमें प्रश्न उत्तर पढ़ना है। ओके, आपको पृष्ठ संख्या निकालना है अठारह। यहाँ लिखिए कक्षा कार्य, यहाँ लिखिए तारीख और यहाँ लिखिए दिन। चलिए स्टार्ट करते हैं। कार्यपत्र अब लिखने की बारी। चित्र देखकर स्त्रीलिंग को पुल्लिंग से मिलाइए। यह किसका चित्र है? लड़की। लड़की का पुल्लिंग क्या होगा? लड़का। हमें ऐसी पेयर लगाना है, मिलान करना है। यह किसका चित्र है? औरत। औरत का पुल्लिंग क्या होगा? आदमी। औरत, आदमी। हमें ऐसी पेयर लगाना है। यहाँ देखिए, यहाँ किसका चित्र है? मोर। मोर का स्त्रीलिंग क्या होगा? मोरनी। हमें ऐसी पेयर लगाना है। यहाँ किसका चित्र है? रानी। रानी का पुल्लिंग क्या होगा? रानी यहाँ स्त्रीलिंग है। स्त्रीलिंग का पुल्लिंग में करना है तो रानी का पुल्लिंग क्या होगा? राजा। हमें इस तरीके से पेयर लगाना है। अभी आपको पृष्ठ संख्या निकालना है उन्नीस। प्रश्न दूसरा है, नीचे दिए गए पुल्लिंग शब्दों के सामने सही स्त्रीलिंग शब्द ढूंढकर लिखिए। यहाँ स्त्रीलिंग शब्द दिए गए हैं और यहाँ पुल्लिंग शब्द है। हमें इन पुल्लिंग शब्दों के सामने स्त्रीलिंग शब्द यहाँ से पहचान कर यहाँ लिखना है। पुल्लिंग स्त्रीलिंग। एग्जाम्पल में दिया गया है भाई। भाई यहाँ पुल्लिंग है, हमें भाई का स्त्रीलिंग में लिखना है। भाई का स्त्रीलिंग क्या होगा? बहन। राजा, यहाँ क्या आएगा? रानी। राजा का स्त्रीलिंग शब्द क्या होगा? रानी। लेखक, लेखिका। बैल, गाय। दादा, दादी। हमें यहाँ से यहाँ ढूंढकर शब्दों को लिखना है। प्रश्न तीसरा है, भिन्न लिंग वाले शब्दों पर गोला लगाइए। यहाँ कुछ शब्द दिए गए हैं, उनमें से हमें भिन्न मतलब अलग शब्द को गोला बनाना है।
क है धोबी, माली, मोची, नौकरानी। यहाँ एग्जाम्पल में दिया गया है, इसमें से भिन्न लिंग वाला शब्द कौन सा है? नौकरानी। इसे गोला बना हुआ है। ख है मैना, कोयल, कबूतर, सिंहनी। इसमें से बताइए भिन्न लिंग वाला शब्द कौन सा है? सिंहनी। हमें यहाँ गोला बनाना है। ग है लोटा, गिलास, कटोरी, डिब्बा। इसमें से भिन्न लिंग वाला शब्द कौन सा है? डिब्बा। हमें यहाँ गोल बनाना है। घ, माँ, बहन, पत्नी, पिता। इसमें से भिन्न लिंग वाला शब्द कौन सा है? पिता। हमें इस शब्द को गोला बनाना है। अंग है पेड़, डाली, पत्ता, फल। इसमें से बताइए भिन्न लिंग वाला शब्द फल। हमें यहाँ गोला बनाना है। प्रश्न चौथा है, सही शब्द चुनकर खाली स्थान भरिए। यहाँ कुछ शब्द दिए गए हैं, इसमें से हमें सही शब्द को यहाँ लिखना है। क है, यहाँ एग्जाम्पल में दिया गया है, घोड़ा बहुत तेज दौड़ने लगा। ख, मेरी दादी जी मुझे कहानी सुनाती है। ग, सिंह जंगल का राजा होता है। घ, मेघा के पास नाचने वाली गुड़िया है। अंग, नौकर सफाई कर रहा है। इस तरीके से आपको लिखना है। अभी आपको पृष्ठ संख्या निकालना है बीस। वचन नंबर। चित्र को देखकर समझिए। चलिए ऊपर दिए चित्र में एक और अनेक की पहचान करते हैं। एक है गेंद, आपको दिखाई दे रहा है चित्र में। कूड़ेदान, छड़ी और तितली। यहाँ कितने हैं? एक ही है। गेंद कितने हैं? एक है। कूड़ेदान एक है, छड़ी एक है और तितली एक है। अनेक है पेड़, आपको पेड़ दिखाई दे रहे हैं। यहाँ कितने हैं? अनेक। पतंगे, यहाँ है पतंगे। बच्चे, तोते, यहाँ देखिए यहाँ तोते हैं और गुलाब, यहाँ है गुलाब। समझिए, शब्द के जिस रूप से वस्तु के एक या अनेक होने का पता चलता है उसे वचन कहते हैं। वचन किसे कहते हैं? शब्द के जिस रूप से वस्तु के एक या अनेक होने का पता चलता है उसे वचन कहते हैं। अभी आपको पृष्ठ संख्या निकालना है इक्कीस। वचन, एक वचन, सिंगुलर, बहुवचन, प्लूरल। यहाँ एक वचन और बहुवचन वाले शब्द दिए गए हैं, मैं उनको पढ़ूंगी, आपको भी मेरे साथ साथ पढ़ना है। एक वचन, बहुवचन। पुस्तक, पुस्तकें। पुस्तक का बहुवचन क्या होगा? पुस्तकें। औरत, औरतें। बालिका, बालिकाएं। चिड़िया, चिड़िया। पौधा, पौधे। दवाई, दवाइयाँ। लड़का, लड़के। बच्चा, बच्चे। कक्षा, कक्षाएं। चिट्ठी, चिट्ठियाँ। रुपया, रुपये। तिनका, तिनके। पर्दा, पर्दे। भाषा, भाषाएं। इस तरीके से यहाँ है एक वचन और बहुवचन वाले शब्द। हमने सीखा शब्द के जिस रूप से किसी व्यक्ति, वस्तु या स्थान की संख्या का पता चलता है उसे वचन कहते हैं। एक संख्या को एक वचन तथा एक से अधिक संख्या को बहुवचन कहते हैं। एक संख्या को एक वचन कहते हैं और एक से अधिक, अधिक मतलब ज़्यादा, एक से ज़्यादा को बहुवचन कहते हैं। इस तरीके से यह है आज का आपका वर्क। यहाँ लिखिए गृह कार्य पढ़िए। हमने आज जितना भी वर्क पढ़ा है आपको उसको ध्यानपूर्वक पढ़ना है। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट पीरियड में, तब तक के लिए बाय।